जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कब है वट सावित्री पूजा 2024 में जाने शुभ मुहूर्त, पूजन सामग्री, पूजा विधि और व्रत कथा। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ वट सावित्री व्रत 2024 के बारे में। अगर आपको अभी तक नहीं पता है कि वट सावित्री व्रत 2024 कब है और वट सावित्री व्रत कथा क्या है, तो आज की इस वीडियो में मैं वट सावित्री पूजा के बारे में विस्तार जानकारी देने वाली हूँ, इसलिए कृपया पूरी वीडियो को ध्यान से सुने। वट सावित्री व्रत पति के लंबी आयु और सुखी संपत्ति जीवन के लिए रखा जाता है। वट सावित्री का व्रत इस वर्ष 6 जून 2024 का रखा जाएगा। ज्येष्ठ मास अमावस्या तिथि 5 जून 2024 की शाम को पाँच बजकर चौवन मिनट में आरंभ होगी और 6 जून 2024 शाम छह बजकर सात मिनट पर खत्म हो जाएगी। वट सावित्री व्रत हर साल ज्येष्ठ महीने के कृष्ण पक्ष की अमावस्या की तिथि को मनाया जाता है। यह व्रत अखंड सौभाग्य, सुखी वैवाहिक जीवन और पति की लंबी आयु के लिए रखा जाता है। इस बार 6 जून 2024 गुरुवार को वट सावित्री व्रत रखा जाएगा। सौभाग्यवती स्त्रियों के लिए यह व्रत बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इस दिन सुहागिन महिला बरगद की छांव में बैठकर पूजा पाठ करती है और अपने पति की दीर्घ आयु, परिवार में सुख समृद्धि की कामना करती है। इन दिन सावित्री सत्यवान और वट वृक्ष यानी बरगद के पेड़ की पूजा करने की परंपरा है। वट वृक्ष का धार्मिक महत्व। अन्य सभी वृक्षों में से किसी एक देवता का निवास होता है, जबकि बरगद में त्रिदेव का निवास होता है। शास्त्रों के अनुसार बरगद के वृक्ष के तने में साक्षात भगवान विष्णु, मूल जड़ में ब्रह्मा और शाखाओं में भगवान शिव का वास होता है। बरगद के पेड़ के शाखाएं नीचे की ओर झुककर आशीर्वाद की मुद्रा में करती है। पौराणिक ग्रंथों में भी वट प्रजाति के वृक्षों में वट वृक्ष को अमूल बताया गया है। इसके जड़, छाएं, पत्ते, दूध, छाया और हवा को न सिर्फ मनुष्य बल्कि धरती, प्राकृतिक तथा समर्थ जीवन जंतु के लिए जीवन रक्षक कहा जाता है। वट वृक्ष की पूजा क्यों की जाती है?
बरगद के वृक्ष से अधिक गुणों वाला दूसरा कोई वृक्ष नहीं है, इसलिए इस वृक्ष को चिरंजीव कहा जाता है। वट वृक्ष के नीचे बैठकर पूजन, व्रत, कथा आदि सुनने से जीवन साथी को आयु में वृद्धि होती है, यानी दीर्घायु होते हैं। मान्यता है कि जो महिला वट सावित्री के दिन इस वृक्ष के नीचे बैठकर विधि विधान और सच्चे मन से बरगद के पेड़ की पूजा करती है, उससे अखंड सौभाग्य तथा सुख समृद्धि का आशीर्वाद मिलता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार जेठ महीने के कृष्ण पक्ष की अमावस्या के दिन ही वट वृक्ष के नीचे सावित्री ने अपने पति सत्यवान के प्राणों के रक्षा यमराज से की थी। उसके पतिव्रता धर्म से प्रभावित होकर यमराज ने उसके पति सत्यवान को प्राणदान दिया था। उस दिन से सुहागिन महिला अपने पति की लंबी आयु के लिए वट सावित्री का व्रत करती है। वट सावित्री व्रत पूजा सामग्री: बांस वाला पंखा, बांस की टोकरी, बरगद का फल, कलावा, कच्चा सूता, दीपक, धूप, अगरबत्ती, अक्षत, गंध, इत्र, जल वाला कलश, पांच तरह का फल, फूल, पान, सुपारी, रोली, चंदन, कुमकुम, सिंदूर, सुहाग का सामग्री, सवा मीटर कपड़ा, नारियल, बतासा, मिठाई, मखाना, मूंगफली दाना, भीगा चना, गुड़, गेहूं के आटे से बनी हुई चौदह पूड़ियां तथा चौदह गुलगुले, चावल और हल्दी, हल्दी का पेस्ट, गाय का गोबर, सावित्री और सत्यवान की मूर्ति या तस्वीर, वट सावित्री व्रत कथा की पुस्तक। वट सावित्री व्रत में सुहागिन महिलाएं एक काम ना करें। वट सावित्री व्रत में सुहागन महिलाएं का काला, नीला और सफेद के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। काले, नीले या सफेद चूड़ियां भी नहीं पहनने चाहिए, क्योंकि यह सब कलर सुहागिन की निशानी नहीं है। ऐसा करने से आपको लाभ की जगह नुकसान हो सकता है। वट सावित्री के दिन चने का महत्व। इस दिन भीगे हुए चने खाने के भी परंपरा है। माना जाता है कि यमराज ने सत्यवान के प्राण चने के रूप में सावित्री को वापस लौटाए थे, जिसके बाद सावित्री ने इसे चने को अपने पति के मुंह में रख दिए थे, जिससे सत्यवान प्राण वापस आ गए थे। यही वजह है कि इस दिन चने का विशेष महत्व माना गया है।
कहा जाता है कि इस दिन 11 भीगे हुए चने बिना चबाए खाए जाते हैं। इससे भी खाकर व्रत का समापन होता है। वट सावित्री व्रत कथा। पुरातन समय में अस्पति नाम के एक राजा थे। उनकी कोई संतान नहीं थी। उन्होंने कई सालों तक संतान प्राप्ति के लिए यज्ञ, हवन आदि कार्य किए। तब कहीं जाकर देवी सावित्री ने प्रकट होकर उन्हें तेजस्विनी कन्या होने का वरदान दिया। देवी सावित्री के कृपा से जन्म लेने के कारण उसे कन्या का सावित्री नाम रखा गया। जब वह कन्या बड़ी हुई तो राजा ने उसका विवाह करने का निर्णय लिया। उन्होंने सावित्री को स्वयंवर तलाशने भेजा। एक दिन वन में जाते हुए सावित्री को एक युवक नजर आए, जो शाल्यवान देश राजा घुमतसेन के पुत्र सत्यवान थे, लेकिन दुश्मनों ने उनका राजा छीन लिया था, इसलिए वे वन में रहते थे। सावित्री ने उन्हें ही अपना पति मान लिए। नारद ऋषि को जब यह बात पता चली तो वह राजा अश्वपति के पास पहुंचे और बताए कि सावित्री ने जिस युवक को अपना पति चुना है वो गुणवान है, धनवान है और बलवान भी है, पर उसकी आयु बहुत छोटी है, वह अल्पायु है। एक वर्ष के बाद ही उनकी मृत्यु हो जाएगी। नारद मुनि की बात सुनकर राजा अश्वपति चिंते में पड़ गए और उन्होंने सावित्री से कहा कि तुम कोई दूसरा वर ढूंढ लो, सत्यवान से तुम्हारा विवाह नहीं हो सकता। कारण पूछने पर राजा अश्वपति सावित्री को पूरी बात बता दी। सावित्री ने कहा कि मैं आर्य कन्या अपने पति का एक बार ही वर्णन करती है। सावित्री के कहने पर राजा अश्वपति ने सावित्री का विवाह सत्यवान से कर दिए। सावित्री ने नारद मुनि से पति को लंबी आयु के लिए उपाय पूछा। नारद मुनि ने बताया कि जब तुम्हारे पति की तबीयत बिगड़ने लगे तब तुम्हें बरगद के पेड़ के नीचे चली जाना। सावित्री हिम्मत नहीं हारी और भगवान की आराधना करने लगी। अपनी पति सत्यवान के साथ सावित्री खुशी खुशी जीवन व्यतीत कर रही थी। समय बीतता गया। कुछ ही दिनों के बाद उनके पति की तबीयत खराब हो गया। उनके बाद सावित्री अपने पति को बरगद के पेड़ के पास लेकर चली गई। यहाँ पर उनके पति की मृत्यु हो गई थी। कुछ ही देर बाद यह यमराज आए और उनके पति का प्राण लेकर दक्षिण दिशा की ओर जाने लगे। यह सब सावित्री देख रही थी। सावित्री में मन ही मन सोच रही थी, भारतीय नारी का जीवन पति के बिना उचित नहीं होता है, इसलिए सावित्री यमराज के पीछे पीछे जाने लगी। कुछ ही दूर जाने के बाद यमराज ने देखा कि सावित्री भी आ रही है।
यमराज ने पीछे आने से सावित्री को मना किए और बोले, तुम मेरा पीछा ना करो। तो सावित्री यमराज को बोली, प्रभु मेरा पति जहां भी जाएंगे मैं उनके साथ साथ जाऊंगी। बहुत समझाने के बाद भी सावित्री नहीं मानी, यमराज का पीछा करती ही जा रही थी। यमराज ने सावित्री को समझाने की कोशिश की, लेकिन यह विधि का विधान है, लेकिन सावित्री नहीं मानी। अंत में यमराज सावित्री के साहस और त्याग से यमराज प्रसन्न हुए और बोले, बेटी सावित्री, तुम मुझसे कोई तीन वरदान ले लो और मेरा पीछा छोड़ दो। सावित्री ने कहा, ठीक है प्रभु जी, आपकी जैसी इच्छा। सावित्री ने सत्यवान के दृश्यहीन माता पिता के नेत्र की ज्योति मांगी, उनका छीना हुआ राज मांगा और अपने लिए सौ पुत्रों का वरदान मांगा। यमराज ने वरदान दे दिए। वरदान देने के बाद जब यमराज चले लगे तो सावित्री ने बोला, प्रभु मैं माँ कैसे बनूंगी, आप तो मेरे पति को ले जा रहे हैं। यह सुनकर यमराज खुश हो गया और बोले, बेटी तुम्हारे जैसी सती सावित्री पत्नी जिसका होगा उसके पति के जीवन में कोई संकट नहीं आएगा। और उन्होंने कहा, आज के दिन जो यह वट सावित्री का व्रत करेगा उसका पति की अकाल मृत्यु नहीं होगी। ऐसा कहकर उन्होंने सावित्री को अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद दिए और सत्यवान को जिंदा कर वहां से अंतर्ध्यान हो गए। इसलिए सुहागिन महिला पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ जीवन साथी की दीर्घ आयु की कामना करते हुए वट सावित्री व्रत करती है और वट वृक्ष की पूजा अर्चना करती है। बिना बरगद के पेड़ के कैसे करे वट सावित्री पूजा? यदि आपको बरगद का पेड़ नहीं मिल रहा है तो आप तीन देवताओं का भगवान ब्रह्मा, विष्णु और भगवान शिव की छवि या मूर्ति को रख सकते हैं और पूजा कर सकते हैं। तेल, दिया या सरसों या घी का दीपक जलाएं। पूजा शुरू करने से पहले भगवान गणेश का पूजा जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें।